दोस्तों, आज के इस वीडियो में पोषक तत्वों की चर्चा होगी। फसलों में इनकी आवश्यकता कब होती है, प्राकृतिक रूप में उपलब्ध सूक्ष्म पोषक तत्व और कृत्रिम रूप से तैयार सूक्ष्म पोषक तत्वों में क्या अंतर है, यह फसलों को कब देना आवश्यक होता है, साथ ही इन्हें किस प्रकार से प्राकृतिक रूप से तैयार किया जा सकता है, तो इस बारे में हम इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। दोस्तों, पोषक तत्व वह रसायन होते हैं जो जीवों को पोषण प्रदान करते हैं और उनके शरीर को समृद्ध करते हैं। पोषक तत्व ऊतकों का निर्माण करते हैं एवं उनकी मरम्मत करते हैं। यह शरीर को ऊर्जा और ऊष्मा प्रदान करते हैं और यही ऊर्जा शरीर की सभी क्रियाओं को चलाने के लिए आवश्यक होती है। पोषक तत्वों के सेवन के विभिन्न तरीके हैं। जहाँ प्राणी यह तत्व अपने भोजन से, वहीं पादप जो होते हैं, प्लांट होते हैं, वह इन्हें अपनी जड़ों के माध्यम से सीधे मिट्टी से या अपने वातावरण से प्राप्त करते हैं। दोस्तों, कुछ पौधे तो ऐसे होते हैं जिन्हें मांसभक्षी पादप कहा जाता है। पहले कीट पतंगों आदि को खाकर बाहर अपने पाचक रस से पचाकर फिर उनसे प्राप्त पोषक तत्वों को चूस लेते हैं। जहां जैविक पोषक तत्वों की बात की जाए तो उसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन यानी अमीनो अम्ल और विटामिन शामिल हैं। अकार्बनिक रासायनिक यौगिकों जैसे खनिज लवण, पानी, ऑक्सीजन को भी पोषक तत्व माना जा सकता है। जिन पोषक तत्वों को आवश्यकता अधिक मात्रा में पड़ती है उन्हें स्थूल पोषक तत्व और जो कम मात्रा में उपयोगी होते हैं उन्हें सूक्ष्म पोषक तत्व कहा जाता है। अधिक मात्रा में उपयोग होने वाले स्थूल पोषक तत्वों में carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus तथा गंधक आते हैं। कुछ रासायनिक यौगिक जैसे कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, वसा आदि को ऊर्जा प्रदान करने वाले तत्व होते हैं। बहुत अधिक मात्रा में ऑक्सीजन और जल की भी आवश्यकता होती है, किंतु इन्हें प्राय पोषक तत्वों की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। खनिज लवण, कैल्शियम, सोडियम, क्लोराइड, मैग्नीशियम और पोटेशियम भी काफ़ी मात्रा में लगते हैं। यह सभी स्थूल पोषक तत्व यानी मुख्य पोषक तत्वों में आते हैं। अल्प मात्रा में जो विटामिन और कुछ अन्य खनिज की भी आवश्यकता होती है उन्हें सूक्ष्म पोषक तत्व जिन्हें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कहा जाता है, जो हमें एनर्जी नहीं देते हैं और जिन्हें हम कम मात्रा यानी 10 ग्राम से भी कम में लेने की ज़रूरत होती है, इन्हें मिलीग्राम और माइक्रोग्राम में भी मापा जाता है। यह एनर्जी नहीं देते लेकिन यह बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि इनके बिना पोषक तत्व सही से काम नहीं कर पाते और शरीर या पौधों का विकास सही से भी नहीं हो पाता है। दोस्तों, यह पोषक तत्वों की कहानी अब हमारा मुख्य जो टॉपिक है वो फसलों का है। तो हम पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों का वर्गीकरण एवं उनकी कमी के लक्षण की चर्चा करते हैं। पौधे जो होते हैं वो अपने जड़ों द्वारा भूमि से पानी एवं पोषक तत्व, वायु से कार्बन डाइऑक्साइड तथा सूर्य से प्रकाश ऊर्जा लेकर अपने विभिन्न भागों का निर्माण करते हैं। पोषक तत्वों को पौधों की आवश्यकता अनुसार निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। नंबर वन में मुख्य पोषक तत्वों में nitrozen, phosporus और पोटास को रखा गया है।
जो गौण पोषक तत्व होते हैं उसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और गंधक को रखा गया है। सूक्ष्म पोषक तत्वों में लोहा, zinc, copper, manganese, molybdenum, boron एवं क्लोरीन को रखा गया है। दोस्तों, पौधों में जो सामान्य विकास एवं वृद्धि हेतु पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है वो सोलह होती है। इनमें से किसी एक पोषक तत्व की कमी होने पर पैदावार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और भरपूर फसल नहीं मिल पाती। पौधे कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन को हवा एवं जल से प्राप्त करते हैं। nitrozen, phosporus और पोटास को पौधे मिट्टी से प्राप्त करते हैं। इनकी पौधों को काफ़ी मात्रा में ज़रूरत रहती है। इन्हें प्रमुख पोषक तत्व या मुख्य पोषक तत्व कहा जाता है। इसके अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर को पौधे कम मात्रा में ग्रहण करते हैं। इन्हें गौण अथवा द्वितीयक पोषक तत्व कहा जाता है। लोहा, जस्ता, मैग्नीज, तांबा, बोरान, मोलिब्डेनम और क्लोरीन तत्वों की पौधों को काफ़ी मात्रा में आवश्यकता पड़ती है। इन्हें सूक्ष्म पोषक तत्व कहते हैं। यहाँ तक हमने देखा कि पौधों को इस प्रकार सोलह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जिन्हें तीन वर्गों मुख्य पोषक तत्व, प्राथमिक पोषक तत्व, nitrozen, पोटास और phosporus में बांटा गया है। गौण पोषक तत्व जिसमें द्वितीय पोषक तत्व भी कहा जाते हैं, उसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर को रखा गया है। सूक्ष्म पोषक तत्व जिन्हें तृतीयक पोषक तत्व कहा जाता है, उसमें आयरन, जस्ता, मैग्नीज, तांबा, बोरॉन, मोलिब्डेनम और क्लोरीन को रखा गया है। अब हम मुख्य प्राथमिक पोषक तत्व nitrozen, phosporus और पोटास के बारे में बात करते हैं कि nitrozen, phosporus और पोटास के पौधों में क्या कार्य हैं, इसको समझते हैं। जो nitrozen होता है वो सभी जीवित ऊतकों यानी कि जड़, तना, पत्ती की वृद्धि और विकास में सहायक होता है। क्लोरोफिल, प्रोटोप्लाज्मा, प्रोटीन और न्यूक्लिक अम्लों का एक महत्वपूर्ण अवयव है। पत्ती, बाली, सब्जियों और चारों की गुणवत्ता में सुधार करता है। यह कार्य nitrozen का रहता है। इसके अलावा जो phosporus होता है वो पौधों के वर्धनशील अग्रभाग, बीज और फलों के विकास हेतु आवश्यक है। पुष्प विकास में भी वो सहायक होता है। कोशिका विभाजन के लिए भी आवश्यक जड़ों को विकास, न्यूक्लिक एसिड, प्रोटीन और फॉस्फोलिपिड और सहविकारों, अमीनो अम्लों का अवयव तैयार करने में phosporus मुख्य भूमिका निभाता है। इसके अलावा जो पोटेशियम होता है वो एंजाइमों की क्रियाशीलता बढ़ाता है। ठंडे और बादलयुक्त मौसम में पौधों द्वारा प्रकाश में उपयोग में वृद्धि करता है, जिससे पौधों में ठंडक और अन्य प्रतिकूल परिस्थितियों को सहन करने की क्षमता बढ़ती है। कार्बोहाइड्रेट के स्थानांतरण, प्रोटीन संश्लेषण और इनकी स्थिरता बनाए रखने में भी मदद करता है। इस प्रकार से पोटेशियम पौधों को सुरक्षा प्रदान करता है। तो इस प्रकार से हमने इसमें मुख्य पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व और गौण पोषक तत्वों के बारे में चर्चा की है। वीडियो में पोषक तत्वों की लगभग जानकारी देने की कोशिश की है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि मिलते हैं ऐसी रोचक जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।